नमस्कार, जम्मू कश्मीर का ये बुलेटिन देख रहे हैं आप और मैं हूं प्रियंका गुप्ता आपके साथ। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे जम्मू कश्मीर में बढ़ रही सियासी गहमागहमी के साथ, क्योंकि ऐसा देखा जा रहा है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपनी सियासी गतिविधियां तेज करती हुई नजर आ रही है, ग्राउंड पर अपना होल्ड बनाने की कोशिश कर रही हैं। पर इसी बीच खबर यह है कि कल बीजेपी की कार्यकारिणी बैठक होने वाली है। अब इस भाजपा की कार्यकारिणी बैठक में किन किन मुद्दों पर मंथन होगा, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि बताया जा रहा है कि टारगेट किलिंग्स पर मंथन हो सकता है, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर मंथन हो सकता है, डेवलपमेंट जम्मू कश्मीर की किस तरह की है और कितनी करने की जरूरत है उस पर चर्चा हो सकती है, नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी को लेकर चर्चा हो सकती है। अब कल यानी कि मंगलवार को भाजपा की कार्यकारिणी बैठक का आयोजन किया गया है और पार्टी के राष्ट्र स्तर के नेताओं की अगुवाई में यह कार्यकारिणी बैठक होने वाली है। अब इस मीटिंग में खास इसलिए भी है क्योंकि बहुत सारे नए सदस्य जो है बीजेपी में शामिल हुए हैं। अब जब वो इस कार्यकारिणी बैठक में शामिल होंगे, उनकी क्या कुछ सलाह रहेगी, उनका क्या कुछ कहना होगा, क्या उनकी सोच जो पहले से ही बीजेपी में शामिल है उनके साथ मेल खाएगी, बहुत सारे सवाल हैं। खैर चलिए, हमारे साथ हमारे सीनियर साथी विनोद कुमार ज्वाइन कर चुके हैं। विनोद जी, सबसे पहले बताइएगा बीजेपी की जो कार्यकारिणी बैठक कल होने वाली है उसमें किन किन मुद्दों पर चर्चा हो सकती है, क्योंकि सबके नजर इस मीटिंग पर टिकी है।
पिछले कुछ महीनों का आंकलन किया जाता है कि संगठन की गतिविधियों में क्या चढ़ाव आया है, उतार आया है, या कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जिनको लेकर के समाज में कहीं ना कहीं कोई ना कोई बात उठती रहती है, उन मुद्दों पर चर्चा की जाती है। जैसे हम इस वक्त बात करें यूटी जम्मू कश्मीर की, सिलेक्टिव किलिंग और लॉ एंड ऑर्डर एक इम्पॉर्टेंट इशू है। इस पर कार्यकारिणी में जरूर चर्चा होगी कि आफ्टर ऑल जब सिलेक्टिव किलिंग हुई है उसके कारण जो कश्मीरी विस्थापित पंडितों को उस तरफ ले जाना था, यानी कश्मीर में वापसी उनकी पर चर्चा की जा रही थी, उस पर कितना असर पड़ा है और इस सिलेक्टिव किलिंग को कैसे रोका जा सकता है।
जी
दूसरी बड़ी बात यह है कि भयभीत होकर के जो लोग वापस आए हैं, चाहे वो जम्मू कश्मीर के लोग हों या फिर दूसरे राज्यों के लोग हों जो प्रवासी श्रमिक बनकर के कश्मीर में काम कर रहे थे, उन पर भी चर्चा की जाएगी। दूसरा, इलेक्शन को लेकर के भी जो पार्टी की गतिविधियां हैं, जो बूथ स्तर पर जो काम करने की बात है, उस पर भी चर्चा की जाएगी। यानी सारी मुद्दों पर चर्चा की जाएगी।
जी बिल्कुल। और वहीं पर बहुत सारे सवाल इसमें ये भी हैं जहां पर क्या क्या मुद्दे होंगे सबके जहन में ये भी है। और वहीं पर अब बहुत सारे जो नए सदस्य बीजेपी पार्टी में शामिल हुए हैं, अब वो जब इस बैठक में शामिल होंगे उनकी क्या सलाह, क्या सोच रहेगी, क्या वो उससे मेल खाएगी जो पहले से ही बीजेपी में शामिल है, क्योंकि जब वो जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में थे तो तब उनकी सोच कुछ और थी, अब जब बीजेपी में शामिल हुए हैं तो क्या कुछ उम्मीद लगाई जाए इस हवाले से?
जी विनोद जी।
प्रियंका, मुझे लगता है संपर्क कट गया है।
जी विनोद जी, खैर जब तक विनोद जी से दोबारा संपर्क होता है और उनसे हम दोबारा ये सवाल पूछते हैं, आपको हम बता रहे हैं कि बीजेपी की जो कार्यकारिणी बैठक है कल जो होने वाली है उसमें क्या कुछ मुद्दे रहेंगे जिन पर चर्चा होगी, कौन सी समस्याओं का समाधान होगा, क्या सिक्योरिटी रिव्यू किया जाएगा, टारगेट किलिंग्स पर चर्चा की जाएगी, उस पर मंथन हो सकता है, नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी या फिर विकास के मुद्दों पर चर्चा की जाएगी, नए सदस्यों का शामिल होना इस बैठक में क्या मोड़ लाएगा, उस पर भी सबकी नजरें टिकी हुई हैं। एक बार फिर विनोद जी हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं। विनोद जी बताइएगा, जहां पर ये सबके जहन में है कि क्या कुछ मुद्दे उसमें रहेंगे, कौन सी समस्याओं का समाधान होगा, क्या कुछ बदलाव आएगा, क्या स्ट्रैटेजी रहेगी, वहीं दूसरी ओर सबकी नजरें इस पर भी टिकी हैं कि जो नए सदस्य बीजेपी में शामिल हुए हैं उनकी क्या कुछ सलाह रहेगी, क्योंकि क्या उनकी सोच उनसे मेल खाएगी जो पहले से बीजेपी में शामिल है, क्योंकि जब वो पहले पिछली पॉलिटिकल पार्टीज में थे तब उनकी सोच कुछ और थी, अब क्या किस तरह से वो उनकी सोच मेल खाएगी, क्या कुछ उनका रोल उसमें रहेगा, उस हवाले से बताइएगा।
हाँ बिल्कुल प्रियंका, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा कि जिनकी विचारधारा National कॉन्फ्रेंस से मिलती है, जिनकी विचारधारा कांग्रेस से मिलती है, वो सदस्य रिसेंटली भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन किए हैं। हम सब जानते हैं कि National कॉन्फ्रेंस की विचारधारा स्वायत्तता पर, ऑटोनॉमी पर जुड़ी हुई थी और वो ऑटोनॉमी की बात करते थे, खुद मुख्तियारी की बात करते थे और पाकिस्तान के साथ बातचीत करने की बात करते थे। अगर कांग्रेस की बात करें, जो कांग्रेस के सदस्य हैं, कांग्रेस की अपनी सोच थी, कांग्रेस अपीजमेंट की पॉलिसी चलती थी और कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी को फिरका प्रस्ती की पार्टी कहती थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनको बड़ी सम्मानपूर्वक पोजीशन में पहुंचाया है, उनको कार्यकारिणी का सदस्य बनाया है, जिसमें देवेंद्र सिंह राणा जो प्रोविंशियल प्रेसिडेंट थे और अब्दुल्ला खानदान के बड़े करीबी माने जाते थे, उनको भी कार्यकारिणी का सदस्य बनाया गया। सुरजीत सिंह सलाथिया जो फॉर्मर कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं, उनको भी सलाहकार बनाया। और भी बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ज्यादा नाम YB Sharma जो बड़े करीबी एफिलेटेड थे कांग्रेस के साथ, गुलाम नबी आजाद के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, उनको भी सदस्य बनाया गया है। तो कहीं ना कहीं आहिस्ता आहिस्ता उनको इसके रंग में, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा के रंग में ढलने में टाइम लगेगा, लेकिन ये लोग एसेट्स के रूप में काम कर सकते हैं क्योंकि इन्होंने अपनी पार्टी में बड़े ईमानदाराना तरीके से काम किया हुआ है, मेहनत की हुआ है, मेहनत का श्लोक है और इनका बेनिफिट जरूर होगा। कार्यकारिणी में भी ये अपने जो प्रस्ताव रखेंगे उसका बेनिफिट भारतीय जनता पार्टी को जरूर मिलेगा।
हाँ जी बिल्कुल। आखिर में बताइएगा कि आम जनता से जुड़े ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिस पर इस कार्यकारिणी बैठक में चर्चा हो सकती है?
देखिए, आम मुद्दों पर अगर ये चर्चा नहीं करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है पार्टी को नुकसान होगा।
बिल्कुल
आए दिन लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, डेली वेजेस प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अगर हम लीकर पॉलिसी की बात करें, माइनिंग की बात करें, इन सब पर चर्चा होगी, क्योंकि जिन मुद्दों को लेकर के अवाम सड़कों पर उतरती है, हम सब जानते हैं कि जन जागरूकता अभियान कांग्रेस ने शुरू किया हुआ है और जन जागरूकता अभियान इस सिलसिले में शुरू किया है कांग्रेस ने कि लोगों को अवेयर करवाया जाए कि केंद्र सरकार के इस कार्यकाल में महंगाई, जिसको हम इन्फ्लेशन रेट कहते हैं, इन्फ्लेशन रेट कितना बड़ा है और किस तरीके से डीजल पेट्रोल के दामों के कारण रसोई में होने वाले खर्च भी कितना बढ़ चुका है। इन सब मुद्दों पर चर्चा होगी। डेली वेजर्स को कैसे रेगुलराइज किया जाना है, जो कुछ वकलास की जो वकील्स हैं उनकी भी समस्या है। डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल जो है अब चंडीगढ़ चला गया है, उनका ये कहना है कि यहाँ पे होना चाहिए, कैट को एक यहाँ पर लाया जाए, हाईकोर्ट में लाया जाए। बहुत सारे मुद्दे ऐसे हैं जिनको लेकर के जम्मू के लोगों के रोष है, उन सभी मुद्दों पर चर्चा की जाएगी और लंबी चौड़ी चर्चा होगी। आज ऑफिस बेयरर की मीटिंग चल रही है, पूरा दिन चलेगी और कल उसके बाद जो है कार्यकारिणी की बैठक कल शुरू होगी।
जी बिल्कुल, शुक्रिया विनोद जी ज्वाइन करने के लिए, इस पर चर्चा करने के लिए। विनोद कुमार हमारे साथ ज्वाइन किए हुए थे और जिस तरह से वो बता रहे थे कि काफी महत्वपूर्ण ये कार्यकारिणी बैठक होने वाली है, क्योंकि आम जनता से जुड़े मुद्दों पर बातचीत होगी, जो नए सदस्य हैं वो इसमें शामिल होंगे, क्या कुछ कंक्लूजन निकलेगा, कौन सी समस्याओं का समाधान निकलेगा, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और अब बात करेंगे रामबन की, क्योंकि कल जिस तरह से एक बड़ा सड़क हादसा रामबन में पेश आया जिसमें 2 लोगों की मौत वाक्या हुई। अब इस हवाले से अपडेट सामने आ रहा है कि रामबन रविवार को हुए सड़क हादसे के कारणों की जांच होगी और प्रशासन ने रामसू के एसडीएम को जांच अधिकारी बनाया है। 21 नवंबर तक रिपोर्ट सौंपने के आदेश जारी किए गए हैं। और सबसे बड़ी बात, लोगों ने ओवरलोडिंग को हादसों का बड़ा कारण बताया है, क्योंकि कहीं ना कहीं लापरवाही जरूर होती है जब कोई सड़क हादसा होता है। अब वो लापरवाही बहुत बार देखी गई है, आगे नहीं देखी जाए, इस हवाले से क्या कुछ कदम उठाए जाएंगे, क्योंकि जिस तरह से कल एक ट्रक जो कश्मीर की ओर जा रहा था, 4 गाड़ियों को टक्कर मारी, जिसमें 2 लोगों की मौत वाक्या हुई, 8 लोग घायल हुए। उसमें उस हवाले से बातचीत करेंगे जी। हमारे साथ नदीम ज्वाइन कर चुके हैं रामबन से हमारे संवाददाता। नदीम, बताइएगा जो सड़क हादसा हुआ था रामबन में, उस हवाले से क्या कुछ ताजा तफसीलात हैं, क्या अपडेट सामने आ रहा है, इंक्वायरी कमेटी बिठाई गई है और क्या कुछ जानकारी है?
जी बिल्कुल, देखिए प्रियंका, मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो डिगडोल में एक एक्सीडेंट हुआ था एक टाटा सुमो का, जिसमें 2 लोगों की जानें ज़ाया हो गई, 12 लोग जख्मी हुए।
जी
उसके बाद कल हमने देखा कि कल भी एक ट्रक ने 4 गाड़ियों को टक्कर मार दी, जहां 2 लोगों की डेथ हुई, बाकी जख्मी भी हुए। लेकिन जहां डिगडोल टाटा सुमो एक्सीडेंट की बात करें तो वहां पर जो है इंक्वायरी ऑफिसर SDM Ramsu Dilmir साहब को बनाया गया है और ये बताया गया है कि 20 तारीख तक आप इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट करें।
जी
चलिए प्रियंका, ये बहुत अच्छी बात है कि इंक्वायरी होगी और इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट भी होगी, उसके बाद क्या एक्शन लिया जाता है, इस पर किस तरह की कार्रवाई होती है, ये बाद की बात है, फिलहाल इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट होने के बाद। लेकिन लोगों का क्या कहना है इस एक्सीडेंट को लेकर, क्योंकि बैक टू बैक देखिए हमने देखा कि एक्सीडेंट 2 दिन में हुए जहां 4 लोग हलाक हुए। इस पर लोगों का ये कहना है कि ओवरलोडिंग जो है, ओवरलोडिंग इस वक्त उरूज पर है जिला रामबन के अंदर। एक तरफ हम देखें कि देखिए SOPs का कहा जा रहा है, हम देख रहे हैं कि ट्वीट के जरिए से लोगों को ये बताया जाता है कि जनाब आज दिन में हमने 50,000 रुपए, 1 लाख रुपए, 1.5 लाख रुपए बतौर जुर्माना वसूल किया, जो भी SOPs की खिलाफ वर्जियां कर रहे थे, जो बिना मास्क पहने बाजार में चल रहे थे। लेकिन उसके साथ में एक कमजोरी का सबूत, जिला रामबन की एडमिनिस्ट्रेशन की कमजोरी का सबूत एक ये है कि एक टाटा सुमो में 14 लोग सफर कर रहे थे, उन पर क्या कार्रवाई हुई थी? क्या इस तरह हम देखते हैं कि अक्सर सड़कों पर जो है ओवरलोडिंग होते रहती है। लिंक रोड्स की जहां हम बात करें तो अक्सर लिंक रोड्स पर देखिए ओवर चार्जिंग तो हो रही है, ओवरलोडिंग भी हो रही है, लेकिन इसको रोकने के लिए हम ये कहें कि मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट काफी है तो ये भी कहना गलत होगा, क्योंकि रामबन के अंदर अगर हम देखते हैं मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट के पास 2 ऑफिसर्स हैं, एक तो इंस्पेक्टर है जो इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी है, उसके बाद ARTO है जो इंस्पेक्शन अथॉरिटी भी है और लाइसेंसिंग अथॉरिटी भी है। उन्हें ऑफिस का कामकाज भी देखना है और फील्ड में भी देखना है। तो जाहिर सी बात है कि 2 लोग अगर आपके पास हैं और 30 से ज्यादा रूट्स आपके पास है तो ओवरलोडिंग ओवर चार्जिंग पर काबू पाना काफी मुश्किल है।
जी।
इसके साथ में अगर मोटर व्हीकल एक्ट की हम बात करें तो उसमें ये चीजें बताई गई है कि मजिस्ट्रेट भी ओवरलोडिंग पर, ओवर चार्जिंग पर रोकथाम लगा सकते हैं, उनके पास भी इख्तियारात है, वो भी लिंक रोड्स पे जाएं, चेक करें कि अगर कहीं भी खिलाफ वर्जियां हो रही है तो उनको भी कार्रवाई करने का बराबर इख्तियार है। उसके बाद देखिए हम, क्योंकि हाईवे पर जहां देखें जिस सड़क हादसे की हम बात करें, जिसका जो इंक्वायरी का मामला है, ऑर्डर निकाला गया है कि इंक्वायरी कीजिए, 20 तारीख को रिपोर्ट सबमिट कीजिए, लेकिन उसके साथ साथ में क्योंकि हाईवे पर अगर आप चलानिंग करते हैं, हाईवे पे अगर आप गाड़ियों को चेक करते हैं, तो हाईवे पर पहले ही हमने देखा है कि मुसाफिर सफर करने से कतराते हैं, क्योंकि हाईवे पे ट्रैफिक जैमिंग का बड़ा खदशा रहता है। तो हर एक शख्स की ये कोशिश रहती है कि वो जल्द से जल्द हाईवे पर से गुजर कर हाईवे क्रॉस कर ले। तो हाईवे पर चेकिंग करना, चाहे हम ट्रैफिक पुलिस की बात करें फिर एग्जीक्यूटिव पुलिस की बात करें, अगर हम रामबन से बानीहाल की तरफ निकलते हैं तो हमारे पास एक नाका शान पैलेस रामबन है और एक नाका जो है डिगडोल के मकाम पर हमारे ट्रैफिक पुलिस का आते हैं। 2 नाके क्रॉस करने के बाद ये गाड़ी निकलती है। लेकिन हाईवे पर गाड़ियों की तादाद इतनी कम होती नहीं कि हम हर गाड़ी को चेक कर सके, क्योंकि वहां पे लोड कैरियर्स भी हैं, वहां पे पैसेंजर कैरियर्स भी है, बसेस भी है, मिनी बसेस भी है, LMVs भी है। तो तमाम गाड़ियों को अगर आप चेक करेंगे तो जाहिर सी बात है कि हाईवे पर ट्रैफिक जाम तो लगेगा। लेकिन अब एडमिनिस्ट्रेशन को ये चाहिए कि इस रोकथाम अगर लगानी है ओवरलोडिंग पर और SOPs जो खिलाफ वर्जियां हो रही है, क्योंकि देखिए एक गाड़ी में 14 लोग तो कहाँ का फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन हुआ, उन चीजों को भी देखना है। तो लिंक रोड्स पे यानी अगर नील की तरफ गाड़ी जा रही है तो आप देखिएगा रामसू पुलिस को आप बताएं कि जनाब आप जाके मगरकोट में चेकिंग करें। उसके बाद अगर नील की तरफ गाड़ी जा रही है, नील में आपके पास पुलिस पोस्ट है, वहां पे चेकिंग करें। उखड़ाल की तरफ गाड़ी जा रही है, उखड़ाल में पुलिस पोस्ट है, वहां पे चेक करें। आपके पास राजगढ़ में पुलिस पोस्ट है, वहां पे चेक करें। बटोत में पुलिस स्टेशन है, वहां पे चेक करें। यानी फ्लाइंग स्क्वाड्स बनाएं और डिफरेंट लोकेशंस पर उन्हें भेज दें कि जनाब आप जाइएगा, इस चीज को कंट्रोल कीजिएगा, तब जाके इंसानी जानों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सकता है। अगर आप मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट या फिर आप ट्रैफिक पुलिस पे ये सब चीजें छोड़ दें तो जाहिर सी बात है कि इस पर कंट्रोल पाना काफी मुश्किल है, क्योंकि आप डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के आसपास में तो आप SHO, DSP सबको लगा देते हैं कि जनाब आप जाइए, लेकिन रामबन डिस्ट्रिक्ट सिर्फ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के आसपास नहीं है, बहुत फैला हुआ डिस्ट्रिक्ट है। आप गूल जाएं, सब डिवीजन गूल को देखें, रामसू को देखें, आप बटोत को देखें, राजगढ़ को देखें, कब्बी भटनी एरिया को देखें, बानिहाल को देखें, बहुत फैला हुआ है। लेकिन आप डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर अगर आप SHO को भी लगा देते हैं, आप DSP को भी लगा देते हैं, आप ट्रैफिक पुलिस को भी लगा देते हैं, आप MVD को भी लगा देते हैं, लेकिन वो सब चीजें काफी नहीं है। अगर ओवरलोडिंग को सचमुच में आपने कंट्रोल करना है, SOPs को कंट्रोल करना है, तो आप इस तरह की टीम्स बनाइए, कंस्टिट्यूट कीजिए जो मुख्तलिफ रूट्स पर, मुख्तलिफ, यानी ये नहीं कि देखिए अब कुछ गाड़ियां हमने देखा है जब मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट रामबन की गाड़ी अपने दफ्तर से निकलती है तो ड्राइवर जो अपनी गाड़ी चलाना बंद कर देते हैं, जनाब हम नहीं चलेंगे क्योंकि MVD का नाका लगा हुआ है। ट्रैफिक पुलिस की कोई गाड़ी निकलती है तो जनाब ट्रैफिक पुलिस की गाड़ी गई, हम नहीं जाएंगे। एग्जीक्यूटिव पुलिस की गाड़ी निकली तो जनाब वो गाड़ी गई है, हम गाड़ी नहीं चलाएंगे। इस तरह की कोई गाड़ियां हो जिन पर शक भी ना हो किसी को, और जो है स्पॉट पे उनके खिलाफ कार्रवाई हो, जो भी इन तमाम चीजों की ट्रैफिक लॉज की, ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करें, फिर जाके ओवरलोडिंग पे कंट्रोल हो सकता है और SOPs की जो गाड़ियों के अंदर धज्जियां उड़ाई जाइए उन पर भी रोकथाम लगाई जा सकती है। जी प्रियंका।
जी बिल्कुल, शुक्रिया नदीम तमाम जानकारी फराहम करने के लिए। और ग्राउंड की क्या सच्चाई है नदीम हमें बता रहे थे और आपने देखा कि बहुत सारी बातें इसमें सामने निकल कर आई हैं। इंक्वायरी तो बैठी है, ठीक है, इंक्वायरी की जब रिपोर्ट सबमिट की जाएगी फिर पता चलेगा, पर जो लगातार बैक टू बैक एक्सीडेंट्स हो रहे हैं अब उसकी क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से हो रहे हैं, वो कारण दोबारा सामने ना आए, इस तरह का सड़क हादसा दोबारा ना आए, इस पर कड़े से कड़े कदम प्रशासन को लेने की जरूरत है, क्योंकि लोगों का आरोप है ट्रैफिक रूल्स का वायलेशन होता है, चाहे हम सुमो की बात करें या किसी भी पब्लिक कन्वीनियंस की बात करें, SOPs की धज्जियां उड़ाई जाती हैं, ओवरलोडिंग की जाती है, जिसकी वजह से ये सड़क हादसे पेश आते हैं। तो जो ट्रैफिक रूल्स का वो को वायलेट करते हैं उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की प्रशासन को जरूरत है।
चलिए अब रुक करते हैं सांबा का, क्योंकि सांबा से एक बेहद अजीबोगरीब खबर सामने आ रही है। क्योंकि आपने कोविड वैक्सीनेशन के बारे में सुना होगा, पर यह नहीं सुना होगा कि सांबा में अब मुर्दों की भी कोविड वैक्सीनेशन हो रही है। मृतक महिला की दूसरी वैक्सीनेशन का परिजनों को SMS आया है और मई महीने में ही हो चुकी है थी रामगढ़ के केसो गांव की महिला की मौत। देखिए, जिस महिला की मौत हो चुकी है मई महीने में ही, उसकी जो सेकेंड डोज है उसका SMS उनके परिजनों को आया है। बेहद ही अजीबोगरीब मामला है। और आपको यह भी बता दें कि 11 नवंबर को परिजन के मोबाइल पर दूसरी डोज लगने का SMS आया था। अब मई में महिला की मौत हो चुकी है, नवंबर को मैसेज आता है कि आपका सेकेंड डोज लग चुका है। तो कितनी बड़ी लापरवाही जो है ये सांबा से सामने आई है कि अब मुर्दों की भी कोविड वैक्सीनेशन हो रही है और मृतक महिला की दूसरी वैक्सीनेशन का परिजनों को SMS आया है। तो चलिए सीधा रुख करते हैं सांबा का। हमारे संवाददाता ऋषि खजूरिया हमारे साथ लाइव ज्वाइन कर चुके हैं। ऋषि, बताइएगा कि क्योंकि बेहद ही हैरान कर देने वाला मामला है कि अब जो लोग मर गए हैं उनकी भी कोविड वैक्सीनेशन का SMS आ रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, बिल्कुल ये वाकई में हैरान करने वाला मामला है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये कोताही और लापरवाही साफ तौर पर नजर आ रही है। ये जो मामला सामने आया ये सांबा जिला के रामगढ़ सेक्टर के गांव केसो का है। यहाँ पर एक वृद्ध महिला जिन्होंने अप्रैल महीने में फर्स्ट डोज लिया था वैक्सीनेशन का और उसके बाद मई महीने में उनकी डेथ हो जाती है इसी साल 2021 में।
जी
और उसके बाद 6 महीने अब डेथ को हो चुके हैं और डेथ सर्टिफिकेट भी जो है उनके परिवार वालों को मिल चुका है। लेकिन बड़ा हैरान करने वाला वाकया ये सामने आया कि जब हेल्थ डिपार्टमेंट के अधिकारी फोन करते हैं इनके घर पर इनके फैमिली मेंबर से कि जो पर्टिकुलर जो नाम बताया जा रहा है कमला देवी जी जिनकी डेथ हो चुकी है, कि उनकी सेकंड डोज जो है वो लगनी है, तो आप उनसे कहिए कि अपनी सेकंड डोज लगवा लीजिए। तो उन्होंने पर्टिकुलर उनको ये भी बता दिया कि उनकी डेथ हो चुकी है। तो उन्होंने कहा कि चलिए ठीक है, अब इसमें आगे कार्रवाई जो है वो आगे कोई भी नहीं होगी। लेकिन उसके बाद कुछ ही देर में एक मोबाइल पर उनके मैसेज आता है कि you have been successfully vaccinated with second dose. तो उन्होंने उसका एक स्क्रीनशॉट जो वो रख लिया और उन्होंने हेल्थ डिपार्टमेंट के अधिकारियों से राब्ता किया और उन्होंने कहा कि जब हमने आपको बता दिया कि डेथ हो चुकी है हमारे माता जी की, तो उसके बाद ये जो वैक्सीनेशन किया गया है ये किस आधार पर किया गया है। तो सवालों के घेरे में ये जो है हेल्थ डिपार्टमेंट आता हुआ नजर आ रहा है कि आखिर इतनी लापरवाही, इतनी कोताही वैक्सीनेशन के मामले में क्यों की गई है। क्या ये पर्टिकुलर टारगेट पूरा करने के लिए ये पूरा जो है वो एक्सरसाइज की गई है? तो इसको लेकर उन्होंने कंसर्न बीएमओ से भी बात की है, लेकिन उनकी तरफ से भी कोई क्लियरेंस अभी तक नहीं मिल पाया है। और उसके बाद उन्होंने हमें भी अप्रोच किया और उसके बाद उन्होंने हमें एक डेथ सर्टिफिकेट की कॉपी भेज दी और उसी के साथ साथ जो सेकंड डोज का सर्टिफिकेट रिलीज हुआ है वो भी उन्होंने हमें भेजा। तो हमने भी देखा तो काफी हमें लगा कि वाकई में ये हेल्थ डिपार्टमेंट के एंड पर काफी एक बड़ी नेग्लिजेंसी है और खासतौर पर जो पोर्टल्स बनाए गए हैं, जिन पोर्टल्स के आधार पर आप अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं वैक्सीनेशन के लिए, तो ये भी सवालों के घेरे में कि आखिर किस तरह से पोर्टल्स पर ये डाटा चढ़ाया गया है। अगर बताने के बाद भी उनको ये फेक मैसेज आता है कि आपको सेकंड डोज लग चुकी है, तो ये वाकई में एक निंदनीय है और काफी चिंता जताने वाला मामला है। लेकिन इसके ऊपर अभी तक जो हायर अथॉरिटी है, जो आला अधिकारी है, उनकी तरफ से अभी कोई भी क्लियरेंस नहीं दिया गया है। लेकिन जो परिवार जिनके साथ ये ऐसा वाकया पेश आया, वो साफ तौर पर ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हेल्थ डिपार्टमेंट के जो अधिकारी है वो हमें हरास भी कर रहे हैं। अब क्या कुछ आगे हेल्थ डिपार्टमेंट के अधिकारी संज्ञान लेते हैं या डीसी सांबा अनुराधा गुप्ता जी किस तरह का संज्ञान लेती है, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन काफी एक नेग्लिजेंसी आप इसे मान सकते हैं कि वैक्सीनेशन के नाम पर लोगों से इस तरह के जो वो धोखे किए जा रहे हैं, उनको फेक मैसेज भेजे जा रहे हैं, तो ये काफी चिंता का मामला है। इससे पहले भी इस तरह की कई शिकायतें सामने आई है कि हमने अभी अपनी डोज लगवानी है, लेकिन हमें मैसेज आ जाता है कि आपकी डोज जो वो आपको लग चुकी है। तो किस तरह के डाटाबेस पर यह काम किया जा रहा है, इसके ऊपर गौर करने की जरूरत है, मंथन करने की जरूरत है। कहीं ऐसा ना हो कि फेक डाटा तैयार होता होता एक चिंता का कारण बन सकता है और लोगों को भी शायद बेवकूफ बनाने का ये जो काम है ये किया जा रहा है।
बिल्कुल
लेकिन इसके ऊपर प्रशासन को संज्ञान लेना होगा।
बिल्कुल, एक बहुत बड़ा खुलासा इस मामले के जरिए हुआ है, क्योंकि जहां पर ये दावे किए जा रहे हैं कि 100% वैक्सीनेशन हो रही है, वहां पर ये शिकायतें भी आ रही हैं कि जिन्होंने नहीं कोरोना वैक्सीनेशन लगाई है उनको भी मैसेज आ जाता है। अब तो ऐसी हद हो चुकी है कि जो मर चुके हैं उनको भी मैसेज आ रहा है कि आपकी भी वैक्सीनेशन हो चुकी है। तो बहुत संजीदगी से इस मामले को देखने की जरूरत है। और वहीं पर आपने कहा कि फैमिली का कहना है कि उन्हें हरास किया जा रहा है ये मामला उठाने के लिए, और ऑफिशियल्स की तरफ से सबसे बड़ी बात है कि जवाबदेही नहीं है। क्या आपने कोशिश की किसी से बातचीत करने की, क्या कुछ रिस्पॉन्स उनकी तरफ से आया?
देखिए, अभी अभी इनकी तरफ से कोई भी क्लियरेंस जो वो नहीं दी पाई है। हमें परिवार के सदस्यों ने अप्रोच किया और हम अभी कोशिश करेंगे। मुझे लगता है कि अगर डीसी सांबा तक ये बात पहुंची होगी तो वो जरूर इसका संज्ञान लेंगे। लेकिन आपको एक चीज मैं बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से आपने खुद भी जिक्र किया कि ये लोग यही एक प्रयास कर रहे हैं कि हमें 100% वैक्सीनेशन का डाटा तैयार करना है और ये उसी डाटा के आधार पर जो है वो वाहवाही लूटने का भी एक प्रयास किया जा रहा है कि हम जो है वो नंबर 1 पर हैं, कि हमारा जिला जो है वो नंबर 1 आ चुका है, हमने हर एक व्यक्ति को वैक्सीनेट कर दिया है।
बिल्कुल
लेकिन अगर इस तरह का फेक डाटा तैयार करना है तो मुझे लगता है कि इस तरह की वाहवाही लूटने से कोई अच्छा काम नहीं होगा। लोगों की जो है वो लोगों के साथ धोखा किया जा रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए जो व्यक्ति बाहर जा रहा है, कहीं आउट ऑफ स्टेट जा रहा है, जब वो वापस Jammu Kashmir में आता है तो उसका लखनपुर में आप सर्टिफिकेट चेक होगा, तो कईयों ने फेक सर्टिफिकेट जो वो बनाए होंगे। तो ये मुझे लगता है कि इसके ऊपर कोई नेक्सस भी हो सकता है, लेकिन इसको लेकर एलजी साहब को संज्ञान लेने की जरूरत है कि हेल्थ डिपार्टमेंट किस तरह से काम कर रहा है, पोर्टल्स को चेक करने की जरूरत है कि आखिर जब ये सारी बातें बताने के बाद भी ये मैसेज आ जाता है कि आपको डोज सेकंड जो वो लग चुकी है, तो बड़ा ये हैरान करने वाला मामला है।
जाहिर तौर जी
जो व्यक्ति 6 महीने पहले इस दुनिया से चला गया हो, जिसकी डेथ हो चुकी हो, तो ये एक चिंता का मामला है और मुझे लगता है कि एलजी प्रशासन को इसको लेकर संज्ञान लेना होगा।
बिल्कुल, शुक्रिया ऋषि तमाम सच्चाई पहुंचाने के लिए हायर अथॉरिटीज तक। ऋषि खजूरिया हमारे साथ सांबा से ज्वाइन किए हुए थे। और आप देखिए, जिस महिला ने अप्रैल में फर्स्ट डोज लगाई, मई महीने में उसकी मौत हो गई, नवंबर में उसे मैसेज आता है, उसके परिजनों को मैसेज आता है कि उसकी सेकेंड डोज लग गई है। कैसे लग गई है? क्या इतना आसान है बिना डोज लगाए आपको मैसेज आना, आपको सर्टिफिकेट मिलना? तो बहुत बड़ा खुलासा इस मामले के जरिए हुआ है, जिसके चलते अब हायर अथॉरिटीज इस पर संजीदगी से संज्ञान ले, यही उम्मीद लगा सकते हैं। कोरोना महामारी की तीसरी लहर के जोर पकड़ने के मद्देनजर जम्मू कश्मीर के स्वास्थ्य विभाग ने कमर कस ली है। बात करें अगर जम्मू की, तो यहां जीएमसी अस्पताल की, तो यहां आने वाले कुछ दिनों में 2 और ऑक्सीजन प्लांट स्थापित होने वाले हैं, जिससे इस अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट्स की संख्या अब बढ़कर 3 हो जाएगी। वहीं जीएमसी और इसके सहयोगी अस्पतालों में 1000 से ज्यादा कोविड बेड्स की व्यवस्था पहले से ही कर ली गई है और उसके अलावा जीएमसी के नए इमरजेंसी ब्लॉक में भी 90 से ज्यादा बेड्स कोरोना मरीजों के लिए तैयार किए गए हैं और कुल मिलाकर स्वास्थ्य विभाग तीसरी लहर का सामना करने के लिए पूरी तरह से तैयार है।
ਸਾਡੇ ਕੋਲ 1111 ਬੈੱਡ न, ਜਿੰਦੇ ਚੋਂ 999 ਬੈੱਡਸ ਉੱਪਰ ਸਾਡੀ ਆਕਸੀਜਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਵੀਂ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮਾਨਨੀय ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਨਾਗੁਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਵੀ ਫੰਕਸ਼ਨਲ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 96 bed. Isolation, HDU, CCU, ward 3, ward 7, 11, 14, 15, इन सारे वार्ड 8, 9 bed side oxygen available है। LMO ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਲਿਕੁਇਡ ਮੈਡੀਕਲ ਆਕਸੀਜਨ ਦਾ ਟੈਂਕ ਸਾਡੇ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਲੱਗੇ ਦਾ, plus oxygen generation plants sufficient amount ਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਨ ਔਰ ਅਗਲੇ 15-20 ਦਿਨ ਚ ਦੋ ਆਕਸੀਜਨ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਪਲਾਂਟ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਆਈ ਜਾਣੇ। ਉਹਦਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰੀ ਓੜੇ ਦਾ, ਸਿਰਫ ਉਹਦੀ ਪਲਾਂਟਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਬੈਂਗਲੌਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਣੀ ਹੈ।
Jammu के पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जम्मू कश्मीर प्रशासन ने वाघा की तर्ज पर सुचेतगढ़ स्थित ऑक्ट्राय पोस्ट पर हर सप्ताह बीटिंग the retreat ceremony का आगाज किया था। प्रशासन ने जिस उद्देश्य को लेकर बीटिंग the retreat ceremony का आगाज किया, लगता है वो पूरा हो रहा है। रविवार को ऑक्ट्राय पोस्ट आयोजित होने वाली सेरेमनी में बड़ी संख्या में पर्यटक पहुंचकर बीएसएफ के जवानों का जोश देख रहे हैं और बीटिंग the retreat ceremony के दौरान बीएसएफ के जवानों द्वारा देशभक्ति के गीतों के माध्यम से यहां आने वाले पर्यटकों का मनोरंजन करते हैं, जिसका वो खूब लुत्फ उठा रहे हैं। जल शक्ति विभाग की अनदेखी के कारण जम्मू के ब्लॉक भलवाल के गांव धर्मखू के लोग गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हो रहे हैं। इन लोगों का आरोप है कि पिछले काफी समय से उन्हें गंदे पानी की आपूर्ति की जा रही है, जिससे गांव के लोग कई बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। इन लोगों के मुताबिक वो इस मामले को लेकर कई बार जल शक्ति विभाग से अधिकारियों से भी शिकायत कर चुके हैं, लेकिन कोई भी अधिकारी उनकी सुनवाई नहीं कर रहा है, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
हमारे यहाँ का पानी बहुत गंदा है। हमारे छोटे छोटे बच्चे बीमार हो रहे हैं। पहले कोरोना की वजह से तो इतने बच्चे बीमार हो गए हैं, लोगों के इतने लोगों की जानें चली गई हैं। अगर आगे से ये पानी भी हमारा गंदा होएगा तो हम पानी कहाँ से पियेंगे? हम चाहते हैं कि हमारा पानी साफ हो जाए। पहले तो हम पानी फ्री में पीते थे, अब हमें पानी के भी पैसे देने पड़ते हैं। अगर पैसे देके हमें ये चीज गंदी मिलेगी तो इससे तो बेहतर है कि हम ये पानी पिए ही ना। हमारे तो दिहाड़ी लगाते हैं घर वाले, वो दिहाड़ी लगा 200 रुपया कमाते हैं। हम उन पैसों में से अपने बच्चों का पेट भरेंगे या उनकी बीमारी का इलाज करेंगे? कुछ बच्चे गंदा पानी पी के कई बच्चों को जॉन्डिस हो रहा है, कई बच्चों की बीमारियां और तरह तरह की बीमारियां लग रही हैं। हम चाहते हैं कि हमारे जहाँ का पानी साफ हो जाए।
धर्मखू में रहती हूँ, मेरा नाम सुमन लता है। पानी बहुत गंदा आता है इधर, बच्चे गंदा पानी पी के बीमार हो जाते हैं। कई बार हमने समस्या सुनाई पर समस्या पर कोई काम ही नहीं करता है, किसको बताना है। और ये आगे पीछे भी पानी रुका हुआ था, खड़ा होता है, फिर मच्छर मुच्छर आते हैं, गंदा पानी, बच्चे बीमार हो जाते हैं। ऐसे आगे ही बीमारी बीमारी।
सर, जहाँ पर ये लोग लेडीज़ जो इकट्ठी हुई हैं, जी हाँ, हमारा जो पानी का जो पीएचई का पानी आता है, जल शक्ति मिशन अभी जो नया डिपार्टमेंट बनाया है, ये पानी हमको सप्लाई कर रहे हैं। जहाँ पर ये बाल लगे हुए हैं, जो पुराने बाल लगे हुए हैं और ये ज़मीन से नीचे हैं, इनका लेवल जो नीचे है, और जहाँ पर पानी है जो खड़ा रहता है, पानी जो बाल हैं वो लीक होते हैं और उनसे जो पानी बाहर लीक होता है, जब पानी पाइप बंद होती है तो पानी उसमें दोबारा पाइप में चला जाता है, उसमें कीड़ा है, और बहुत सी गंदगी है जो ऊपर से बहकर वो जहाँ पर बाल हैं वहाँ पर वो इकट्ठी होती है, वो दोबारा पाइपों में चली जाती है। पाइपों के जरिए जब दोबारा पानी छोड़ते हैं तो लोगों के घरों में जाता है। लोगों के घरों में गंदा पानी आ रहा है, उसमें जाले हैं, उसमें कीड़े हैं, वो लोगों को आ रहा है, लोग पी रहे हैं, उससे किसी को डायरिया हो रहा है, किसी को पेचिस लग रहे हैं, किसी का हार्ट की प्रॉब्लम हो रही है। जो गंदा पानी पीने से बहुत सी बीमारियां हैं जो लोगों को लग रही हैं, लोगों को छोटे छोटे बच्चे बीमार हो रहे हैं।
अभी के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।